सन्यासी का चोला पहना जगत गुरु के मंच पर पहुंचा और abhinav arora करने लगा अभिनय। लगा नेत्रहीन बाबा क्या पकड़ेंगे, तभी हुई बड़ी आकाशवाणी। प्रभु राम के सेवक रामचरितमानस में बयालीस सौ गलतियां और हनुमान चालीसा में चार बड़ी गलतियां निकालने वाले बाबा ने गुस्से में फटकारा। अब बताई सच्चाई। खुद को प्रभु श्री कृष्ण का सखा बताने वाले abhinav arora ने अब क्यों लगाई हाईकोर्ट में याचिका? क्या अपमान का बदला अदालत से लेने की है तैयारी? ट्विटर से लेकर फेसबुक तक, इंस्टाग्राम से लेकर यूट्यूब तक एक रील तेजी से वायरल है। रील में दिख रहे लड़के का नाम है abhinav arora, जो खुद को भगवान श्री कृष्ण का मित्र बताता है। ये तक दावा करता है कि श्री कृष्ण उसके साथ पढ़ते थे। वो कभी भगवान गणेश की मूर्ति पकड़कर रोने लगता है तो कभी भाव विभोर होकर नृत्य भी करने लगता है। ऐसे ही कई वीडियो आपको अभिनव के इंस्टाग्राम पर मिल जाएंगे। करीब नौ लाख पचास हजार फॉलोअर्स हैं उसके। पर असली पहचान तब मिली जब केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने अभिनव को सम्मानित किया। अब अभिनव को लोग नाम से नहीं बल्कि बाल संत कहकर बुलाने लगे थे। वो अक्सर मंदिर जाता, गंगा स्नान करता, भगवान गणेश को लड्डू खिलाता और वीडियो social media पर अपलोड करता। साधु संतों से भी मुलाकात कर फोटोज डालता। दिसंबर दो हज़ार तेईस में जब Jagadguru Rambhadracharya वृंदावन में कथा करने पहुंचे तो वहां भी अभिनव मंच पर पहुंच गया और पहले की तरह ही अभिनय करने लगा, भाव विभोर होकर नृत्य करने लगा। कुछ लोग कहते हैं कि सामने से इशारा आया और अभिनव ने अंदाज बदल लिया, जिसे बगल में बैठे Jagadguru Rambhadracharya ने आंखें न होने के बावजूद भांप लिया। कहते हैं जो खुली आंखों से नहीं दिखता वो अंतरात्मा की आंखों से दिख जाता है। और Jagadguru Rambhadracharya भी ऐसे ही संत हैं जिनकी गवाही पर ही अयोध्या का फैसला हिंदुओं के पक्ष में आया। उन्होंने जैसे ही भांपा कि उनके मंच पर रील्स बनाने के चक्कर में सनातन सभ्यता की मर्यादा तार-तार हो रही है, तुरंत उसे मंच से उतार दिया और अब उसकी वजह खुद मीडिया के सामने बताई है, जिसमें वो हंसते हुए कहते हैं, बड़ा मूर्ख बालक है।
रामचंद्र भगवान की।
आप पर नीचे जाओ, आप पर नीचे जाओ, इनको करो नीचे नहीं, पर इनको नहीं, मर्यादा है मेरी।
ना मूर्ख लड़का है वो, वो कहता है कि कृष्ण उसके साथ पढ़ता है, शिष्टता से उसको बोलेगा मैं, मैंने नहीं।
कई लोग rambhadracharya की इस बात का समर्थन कर रहे हैं तो कई लोग ये भी कह रहे हैं कि मां-बाप ने उस बालक को बिगाड़ दिया है। पढ़ने लिखने की उम्र में चंद व्यूज के लिए उससे रील्स बनवाई जा रही हैं। सच्चाई क्या है वो अब शायद अदालत के जरिए पता चले, क्योंकि abhinav arora ने हाईकोर्ट में याचिका दायर करने का फैसला किया है। abhinav arora के वकील डॉक्टर किसलय पांडे एक न्यूज चैनल से बातचीत में बताते हैं, मुझे अभिनव की मां ज्योति अरोड़ा ने हायर किया है। हमने हाईकोर्ट में एक याचिका दाखिल की है। कुछ यूट्यूबर abhinav arora की इंस्टाग्राम और दूसरे ऑफिशियल अकाउंट से उसकी निजी फोटोज निकाल रहे हैं, बिना उसका पक्ष लिए उसके खिलाफ वीडियोस बना रहे हैं, जिस वजह से बच्चों की छवि खराब हो रही है और उसको बदनाम करने की पूरी साजिश की जा रही है।
इस पूरे मामले में पुलिस में भी शिकायत की जा चुकी है। जान से मारने की जो धमकियां abhinav arora को मिल रही हैं, जान से मारने की जो धमकियां abhinav arora को मिल रही हैं, एक तरह से बच्चे को ब्लैकमेल किया जा रहा है। ये सारे दस्तावेज पुलिस को दे दिए गए हैं। हाईकोर्ट भी हम लोग जा रहे हैं और हमें यकीन है कि हाईकोर्ट abhinav arora को जरूर न्याय देगा। ऐसे में सवाल यह है कि अभिनव को धमकी देने वाले लोग कौन हैं? संत की वेशभूषा में घूमने वाले एक बालक से किसी को क्या परेशानी हो सकती है? Jagadguru Rambhadracharya ने जो फटकार लगाई उसे लेकर अभिनव के वकील कहते हैं वो फटकार नहीं है, दस मिनट तक स्टेज पर रहने दिया, फिर कहा कि नीचे उतर जाइए, मेरी मर्यादा है, फिर उन्होंने आशीर्वाद भी दिया था। हालांकि rambhadracharya के बारे में कहा जाता है कि वो ऐसे सिद्ध पुरुष हैं जिनकी कही बातें जल्दी गलत नहीं होती। उन्होंने रामचरितमानस में जब बयालीस सौ गलतियां निकाली, कहा प्रिंटिंग प्रेस की वजह से गलतियां हुई, तो कई लोगों ने मुकदमा तक कर दिया, लेकिन बाद में जज साहब ने भी माना कि rambhadracharya ने रामचरितमानस का जो संपादन किया है वो सही है। यहां तक कि हनुमान चालीसा जो रोजाना पढ़ते हैं उसमें भी चार बड़ी गलतियां rambhadracharya ने निकाल दी। गलती नंबर एक, शंकर सुवन केसरी नंदन नहीं बल्कि शंकर स्वयं केसरी नंदन सही लाइन है। गलती नंबर दो, सब पर राम तपस्वी राजा नहीं बल्कि सब पर राम राज फिर ताजा सही लाइन है। गलती नंबर तीन, राम रसायन तुमरे पासा सदा रहो रघुपति के दासा नहीं बल्कि सादर रहो रघुपति के दासा सही है। गलती नंबर चार, जो सतबार पाठ कर कोई नहीं यह सतबार पाठ कर जो ही सही लाइन है। हालांकि कई ग्रंथों की रचना करने वाले rambhadracharya बड़ी विनम्रता के साथ ये कहते हैं कि ये गलतियां प्रिंटिंग प्रेस की हैं, तुलसीदास से गलतियों का कोई सवाल ही नहीं था। ऐसे महान पुरुष के एक बाल संत के वेश में खड़े लड़के पर क्रोधित होने का वीडियो देख आपके दिमाग में पहला रिएक्शन क्या आया था, हमें जरूर बताइए।